New metro city Gujar Khan में अगले पंद्रह दिन में आपको साइट पे दो मेजर announcement और दो मेजर चीज़ों की कंस्ट्रक्शन साइट पे नज़र आएगी। इस हवाले से आज की वीडियो स्टूडियो में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि जो दो मेजर announcements है वो कौन सी हैं और इस दो मेजर announcement के साथ साथ जो ग्राउंड पे ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी होनी है उस हवाले से आज की इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। New metro city Gujar Khan को अर्ली अगस्त में लॉन्च किया गया था। Twentieth अगस्त को इसकी पहली पहली balloting कर दी गई थी और सेकंड balloting इसकी 30 september को कर दी जाएगी। अब सोसाइटी की तरफ से ये कमिटमेंट की गई है Malik Bilal CEO B S M developers की तरफ से कि हम पाँच महीने के अंदर अंदर सेक्टर ए को डिलीवर कर देंगे ग्राउंड पे और आठ महीने के अंदर अंदर सेक्टर बी को भी ज़मीन पे डिलीवर कर देंगे। अब इसके अलावा साइट पे जो सबसे मेजर रिक्वायरमेंट होती है बतौर मुस्लिम अगर आप देखें तो साइट पर सबसे पहले रिक्वायरमेंट होती है मस्जिद। अब new metro city Gujar Khan की साइट पे गुजर खान तहसील की सबसे बड़ी मस्जिद जो है वो new metro city Gujar Khan की साइट पे बनाई जाएगी, जिसे ग्रैंड जामिया मस्जिद कहा जाएगा गुजर खान की। इस मस्जिद कंस्ट्रक्शन के लिए अगले पंद्रह दिन में साइट पे प्रॉपरली इसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हो जाएगी और इस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगी। ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के साथ साथ इस पर कंस्ट्रक्शन में तेज़ी से इसलिए काम किया जाएगा क्योंकि अगर पाँच महीने में रेजिडेंशियल प्लॉट्स तमाम के तमाम डिलीवर किए जाने हैं और रेजिडेंशियल प्लॉट ज़ाहिर सी बात है डिलीवर होंगे तो लोग अपना घर बनाएंगे, तो मस्जिद बेसिक नेसेसिटी है। तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगले पाँच से छः माह के अंदर अंदर आपको ग्रैंड जामिया मस्जिद जो new metro city Gujar Khan की साइट पर बनने जा रही है उसी कंस्ट्रक्शन भी मुकम्मल होती हुई नजर आएगी। ये तो पहली announcement होगी। अब सेकंड announcement ये है कि new metro city Gujar Khan की साइट पर एक पार्क बनाया जाएगा जिसका नाम है Glow Park. अगर आप new metro city सराय आलमगीर से वाकिफ़ हैं और आप कभी GT Road से गुजरे हैं स्पेसिफिकली रात के वक्त, तो आपको सराय आलमगीर राइट साइड पे एक बहुत बेहतरीन किस्म का पार्क नजर आता है जिसका नाम है glow park, new Sarai Alamgir new metro city glow park. इस तरह का पार्क होगा new metro city Gujar Khan की साइट पे। फर्क सिर्फ इतना होगा कि इसका रकबा new metro city सराय आलमगीर के रकबे से तीन गुना ज़्यादा होगा, यानी उसके थ्री टाइम्स पार्क यहाँ पे गुजर खान में बनाया जाएगा, जो कि इस रीजन का यानी इस GT Road belt पर अगर देखें तो GT Road के ऊपर सबसे बड़ा पार्क काउंट होगा, क्योंकि इससे पहले इस तरह का बड़ा पार्क बनाया नहीं गया। अब third announcement एक है इसमें शामिल, लेकिन वो announcement जो है बेसिकली वो ऑलरेडी उसकी ग्राउंड ब्रेकिंग हो चुकी है, तो लेकिन announcement है new metro city Gujar Khan ने 40 करोड़ रुपीस का contract दिया Lahore बेस्ड एक कंपनी को, जिसने बहरिया टाउन कराची का गेट डिज़ाइन किया था। और बहरिया टाउन कराची का गेट जो है तमाम हाउसिंग सोसाइटी पाकिस्तान की कोई भी आप सोसाइटी ले लें, सबसे शानदार गेट कंस्ट्रक्ट हुआ है। मेरा नहीं ख्याल इससे पहले किसी हाउसिंग सोसाइटी ने इतना शानदार गेट कंस्ट्रक्ट किया होगा। तो new metro city Gujar Khan की साइट पे 40 करोड़ रुपीस की इन्वेस्टमेंट से एक गेट बनाया जा रहा है, इसका नाम होगा गेट नंबर वन। अगर आप GT Road से गुजरते हैं तो आपको एक पॉइंट एलिवेटेड पॉइंट नजर आता है। लेफ्ट साइड पर अगर आप देखें तो उस गेट के पाँच पाँच फीट के कॉलम भी तैयार किए जा चुके हैं, यानी ज़मीन से पाँच पाँच फीट उस कॉलम्स को निकाला जा चुका है। और अगले चार से पाँच माह के अंदर अंदर जब सेक्टर ए का पोजीशन आएगा तो आपको properly new metro city Gujar Khan के साथ गेट गेट का प्रॉपर आप मेन गेट सेंटर के सेक्टर ए में जाएंगे, जिसकी balloting ऑलरेडी कर दी गई है और अगली 30 september को balloting है, जिसमें थर्टी परसेंट प्लॉट जो लेफ्ट ओवर हैं उनको इसमें एडजस्ट किया जाएगा। सेक्टर बी की balloting बाद में की जाएगी। तो ये तीन मेजर announcements हैं जो आपको अगले पंद्रह दिन में साइट पे नजर आएंगी।
एक number one Grand Jamia Mosque जो गुजर खान की सबसे बड़ी मॉस्क होगी। सेकंड, इसके अलावा Glow Park जो करंट Glow Park है उससे थ्री टाइम्स बड़ा होगा एरिया वाइज। और थर्ड, जो इसका गेट होगा मेन एंट्रेंस गेट, वो GT Road पे बनने वाले जितनी भी सोसाइटीज़ हैं, जितनी भी इससे पहले प्रोजेक्ट बन चुके हैं GT Road पे, उनमें से सबसे बड़ा गेट होगा, जिसकी इन्वेस्टमेंट के लिए कंपनी ने 40 करोड़ रुपीज़ का contract एक Lahore based company को दिया है, जिसने ऑलरेडी पाकिस्तान में सबसे बड़ा फ्लैगशिप गेट जो है डिलीवर करके दिखाया। So viewers, this was it from today. अगर आपको new metro city gujar khan में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।